हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का चैप्टर नंबर थ्री, उसकी एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर। जिसका फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन हमारा tell whether the following is certain to happen, impossible, can happen but not certain. देखो अब इसमें से हमें बताना है कि हमें यहाँ पे कुछ सिचुएशंस दे रखी हैं और हमें बताना है कि ये जो हमें नीचे फोर सिचुएशंस दे रखी है इनमें से कौन सी है जो सर्टेन टू हैपन है, जो हो सकती है, जो पक्का हो सकती है, और कौन सी ऐसी सिचुएशन है जो इम्पॉसिबल है, जो नहीं हो सकती, और ऐसी कौन सी सिचुएशन है जो हो भी सकती है, जिसका कुछ पक्का नहीं है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। ठीक है, तो जैसे इसमें फर्स्ट है you are older today, you are older today than yesterday, यानी कि जो आप जो हो, आपकी जो उम्र है या जो आप क्या हो जाओगे अगले दिन, येस्टरडे, एक दिन अगर अगर आप एक दिन पहले की बात करो और आज की बात करो तो आप क्या होगे, एक दिन आपकी एज ज्यादा हो जाएगी, ओल्डर हो जाओगे आप, यानी कि प्रीवियस डे से, येस्टरडे से आज आप क्या हो जाओगे, ओल्डर हो जाओगे। तो ये तो पक्का ही है कि हर डे क्या होता है, हमारी एज जो है वो आगे की तरफ जो है ओल्डर होती जाती है। तो इसका होगा सर्टेन टू हैपन, ये बिल्कुल पक्का है कि जो हमारी जो हम क्या है ओल्डर हो जाएँगे येस्टरडे से टुडे में। ठीक है, उसके बाद सेकंड है, फर्स्ट का आप लिखोगे सर्टेन टू हैपन। सेकंड है toss coin will land head up. जब आप एक कॉइन को टोस्ट करते हो तो कितने चांसेस उसमें होते हैं कि उसके अंदर जो है आपका हेड आएगा, तो आ भी सकता है, can happen but not certain, लेकिन ये कुछ पक्का नहीं है कि आपका हेड ही आए, हो सकता है टेल भी आ जाए। ऐसे ही डाई में जब हम डाइस को उससे खेलते हैं तो a die when tossed shall land up with a eight on top. कितने चांसेस हैं कि जब आप डाई को करते हो तो जो एट है आपका ऊपर की तरफ आए, तो ये इम्पॉसिबल है क्योंकि डाइस के अंदर कितने होते हैं, सिक्स तक ही होता है, तो ये इम्पॉसिबल है, ये ऐसा नहीं हो सकता। उसके बाद the next traffic light seen will be green. अब आप जब देखते हो तो आपकी जो ट्रैफिक लाइट जब देखते हो तो नेक्स्ट जो है वो ग्रीन ही होगी। जब भी आप कहीं जा रहे हो तो हो सकता है कि पहले रेड हो, आपको क्या चांसेस हैं इसमें कि जो नेक्स्ट जो लाइट आएगी वो ग्रीन भी, ग्रीन ही आप देखेंगे उसको। The next traffic light seen will be green, can happen, हो भी सकता है लेकिन ये पक्का नहीं है। Tomorrow will be a cloudy day, कल का दिन जो है क्लाउडी डे होगा, can happen but not certain, हो भी सकता है नेक्स्ट डे जो है क्लाउडी हो लेकिन कुछ इसमें कंफर्म नहीं है, पक्का नहीं है। उसके बाद है there are six marbles in a box with, there are six marble in a box with number of from one to six. एक बॉक्स के अंदर सिक्स मार्बल हैं जिसके ऊपर वन से लेके सिक्स तक जो है नंबर लिखे हुए हैं, ऑन ईच ऑफ देम, हर एक के ऊपर। What is probability of drawing a marble with number two. जब हम जो मार्बल को ड्रॉ करेंगे तो कितनी प्रोबेबिलिटी है कि नंबर टू आए। इसी तरीके से what is the probability of drawing a marble with number five, तो कितनी प्रोबेबिलिटी है कि नंबर फाइव आए। तो यहाँ पे मैं क्या निकालनी है, प्रोबेबिलिटी। जैसे कि आपको मैंने इंट्रोडक्शन वीडियो में सिखाया था, जब भी मैं प्रोबेबिलिटी निकालनी होती है तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स देख लो। टोटल वन से लेके सिक्स तक है तो टोटल नंबर कितने हो गए, सिक्स हो गए। और नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितना है हमारा, जो है वो वन है। अब सिक्स में से कोई भी एक नंबर आ सकता है, ठीक है? यानी कि यहाँ पे टू की बात हो रही है ना तो एक नंबर वन नंबर तो नंबर ऑफ़ कौन सा आउटकम लाना है? टू लाना है। कौन सा नंबर किस प्रोबेबिलिटी किसकी बात हो रही है? कौन से मार्बल पे कौन से नंबर की टू तो एक ही नंबर है ना? तो टोटल नंबर सिक्स है, जिसमें से number of favourable outcome one है। दो मतलब एक नंबर सिंगल नंबर वन है। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो गई? Number of favourable outcome upon में टोटल नंबर आउटकम तो यानी कि वन अपॉन में सिक्स हो जाएगा। ठीक है तो हमारी जो इसमें प्रोबेबिलिटी क्या हो गई? टू आने की वन अपॉन सिक्स यानी कि सिक्स में से वन चांस है कि वो हमारा टू नंबर आ सकता है। ऐसी सेकंड में फाइव अब इसमें भी कितना आउटकम है? वन आउटकम है फाइव तो यहाँ पे भी टोटल नंबर आउटकम सिक्स है <clears throat> और number of favourable outcome one है। तो प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए वही number of favourable outcome one one आ जाएगा टोटल नंबर आउटकम क्या है? सिक्स तो सिक्स तो प्रोबेबिलिटी होगी गेट इन फाइव की वन अपॉन सिक्स हो जाएगी। ठीक है, ये हो गया हमारा question number two question number three देखते हैं। A coin is a flipped to decide which team start the game अब जो एक कॉइन फ्लिप किया गया है, ये डिसाइड करने के लिए कौन सी गेम जो है वो आ, कौन सी टीम जो गेम स्टार्ट करेगी पहले खेलेगी। What is the probability that you your team will start कितनी प्रोबेबिलिटी है कि आपकी टीम ही जो है वो स्टार्ट करेगी। तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ़ आउटकम्स है टू क्योंकि कॉइन फ्लिप किया गया है तो या तो उसमें हेड आएगा या फिर टेल आएगा ठीक है? तो टू हो गया। कॉइन के अंदर टू साइड्स होती है ना तो इसलिए टू हो गया इसमें टोटल नंबर ऑफ़ आउटकम और उसमें से आएगा क्या? वन ही कोई हमारा जो है नंबर ऑफ़ फेवरेबल आउटकम आएगा। तो प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए number of favourable outcome one आ गया और टोटल नंबर ऑफ़ आउटकम कितना है? टू तो वन अपॉन टू जो है इसमें प्रोबेबिलिटी है कि हमारी टीम ही जो है वो पहले खेलेगी या स्टार्ट करेगी। ठीक है? तो यहाँ पे 3.4 एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो जाती है, साथ में हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हो जाता है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.